पंजाब में लोगों की स्वास्ते को बहतर बनानी की नहीं ना सिर्फ पंजाब की भगवतमान सरकार बल्कि विधायकों ने भी इनिशेटिव लेना शुरू कर दिया है आम आर्मी पार्टी के विधायक गुर्पीद गोगी ने लुध्याना में एक अनोखा चलता फिरता क्लीनिक बनवाया है जिसका नाम क्लीनिक ओन वील्स दिया गया है बतादे विधायक ने एक बस को क्लीनिक में कनवर्ट किया है जिसमें एक डॉक्टर, नर्स, लैब टेक्निशन समिट पास स्वास्तिकर्मी लोगों का इलाज करते हैं और ये बस लुधियाना वेस्ट विधान सबा के अलगले इलाकों में जाती है जहाँ पर लोग अपना इलाज करवाते हैं विधायक गुर्पीद गोगी का कहना है कि CM भगवतमान सरकाल लोगों को स्वास्ति सुविधाय बहतर देने के लिए हर मुम्किन प्रियास कर रही है पंजाब में 600 से अधिक महुला क्लीनिक खुल गए हैं लेकिन कई बुज़ूग पेशेंट हैं जो अस्पिताल या क्लीनिक तक जाने में आस्ता मर्त या फिर वो महिलाए जो घर पर व्यस्त रहने की कारण समय पर इलाज नहीं करवा पाती हैं ऐसे लोगों तक क्लीनिक ओन वील्स के जरिये सुविधाय पहुचाई जा रही हैं इस क्लीनिक में ब्लड टेस्ट फ्री दवाई ऑक्सीजन समित एम्बूलेंस की भी सुविधाय और अगर कोई पेशेंट की तब्यस ज्यादा खराब दिखती है तो उसे एम्बूलेंस के जरिये स्पिताल भी पहुचाए जाता है